Hello everybody, this is Ayushi Agarwal from A A classes. हम कर रहे हैं class six history NCERT chapter two from hunter gathering to growing food, आखेट खाद्य संग्रहक से भोजन उत्पादन तक। डोमेस्टिकेशन, बसने की प्रक्रिया। डोमेस्टिकेशन होता क्या है? हम इसे डोमेस्टिकेशन नाम इसलिए देते हैं क्योंकि जब लोगों ने पौधे उगाने शुरू करे, जानवरों को पालना शुरू किया, तो उनकी देखभाल करने के लिए उन्हें एक ही जगह रहना शुरू करना पड़ा। नहीं तो इससे पहले वो क्या करते थे, आज वो यहाँ रह लिए, यहाँ के जंगलों से फल फूल खा लिए, यहाँ के जानवरों को शिकार कर लिया, अब यहाँ ख़त्म हो गया तो यहाँ चले गए। नहीं फिर यहाँ पे ऐसे उन्होंने यहाँ पे ऐसे सारे के सारे फल खा लिए, जानवर मार दिए, घास नहीं बची यहाँ पे, तो उन्होंने यहाँ रहना शुरू कर दिया। ऐसे वो अलग अलग जगहों पे जाते रहते थे कुछ कुछ टाइम बाद। पर जब उन्होंने यहाँ पे पौधों की खेती करनी शुरू कर दी, पौधे उगाने शुरू कर दिए, जानवरों की देखभाल शुरू कर दी, तो उन्हें एक ही जगह पे रहना पड़ने लगा। और फिर जब वो धीरे धीरे वो एक जगह पे रहना शुरू करना शुरू कर दिया, तो उसके बाद वो एक ही जगह पे बंद के रहना लग गए। Very often plants and animals that are tended by people from become different from wild and wild plants and animals. जो पौधे या फिर जानवर उन लोगों ने खुद से उगाए, वो जंगली जानवर और जंगली पौधों से अलग होते थे। अब जंगली जानवर या जंगली पौधे कहते किसे हैं? एक पौधा वो हुआ जो अपने आप उग गया, ठीक है, और एक पौधा वो हुआ जिसके हमने बीज डाले, ठीक है, बीज डाले, उसमें पानी डाला, उसकी पूरी केयर करी कि, कि कोई कीड़ा उसमें ना लग जाए, उसमें धूप मिलती रहे, उसको ज़्यादा बरसात से वो ख़त्म ना हो जाए, उसको कोई आके जानवर ना आके खा ले, उसकी पूरी केयर की और ऐसे ऐसे वो धीरे धीरे उगने लग गया। जिसकी पूरी की पूरी देखभाल करी, उसको टाइम पे पानी दिया, उसके टाइम पे खाद डाली, तो वो तो हो गया हमारा अपना उगाया हुआ। और जो अपने आप उग जाते हैं उसकी हम केयर नहीं करते, उसको हम बोलते हैं जंगली, ठीक है। वो जंगली पौधा भी हो सकता है, वो जंगली जानवर भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे वो धीरे धीरे जो जंगली जानवर या जंगली पौधे थे और जो उगाए गए पौधे और पालतू जानवर थे, उनसे अलग होते चले गए। पीपल और लोग भी उन्हीं उन्हीं जानवर को या फिर उन्हीं पौधों को उगाते थे जिन जो ज़्यादा बीमार ना पड़े, है ना। वो अगर एक जानवर मान लो, एक गाय मान लो, वो बार बार बीमार पड़ती रहेगी तो उसे कौन पालेगा? उसके ऊपर तो उल्टा हमें खर्च करना पड़ेगा, ज़्यादा देखभाल करनी पड़ेगी, उसका दूध नहीं पी सकते, है ना। तो हम ऐसी ऐसी चीज़ें ही पालते हैं जो ज़्यादा बीमार ना पड़े।
ऐसे इन्होंने भी वही चीज़ें ली जो ज़्यादा बीमार ना पड़े और उनका देखभाल भी आराम से हो जाए। और वो साथ ही अनाज, उन पौधों का अनाज चुनते थे जिनके डंठल पक्के हो। डंठल क्या होते हैं? जो ये नीचे का भाग होता है, जैसे ये देखो इस इमेज में हम देखते हैं, जैसे ये नीचे का भाग जो है इसका, जो डंडी बोलते हैं हम उसे, वो मोटी हो ताकि वो ऊपर के अनाज को अपने ऊपर, उसका भार अपने ऊपर सहन कर सके, उसका जो वजन हो अपने ऊपर सहन कर सके। अगर मान लो जिसके सहन ना कर पाए वो ऐसे ऐसे धीरे धीरे झुकती रही, तो झुकने के बाद क्या होगा, वो तो जो भी जानवर होगा इनको आसानी से खा लेगा। तो जब ये आसानी से बचेंगे ही नहीं तो इसको उगाने का फ़ायदा क्या होगा। इसलिए वो ऐसी चीज़ें उगाते थे जिनकी डंडियाँ मोटी हों, ठीक है। और इधर देखो ये जंगली पौधा है और ये उन्होंने उगाने के बाद धीरे धीरे इसमें क्या अंतर है वो है। ये देखो जंगली पौधे में जो स्टार्टिंग में अपने आप उगा था वो कैसा लग रहा था, और धीरे धीरे जैसे उन्होंने उगाना शुरू किया तो इन दोनों में कैसे चेंजेस आने लग गए। Seed from selected plants are preserved and sown to ensure that new plants and seeds will have the same qualities. अब जो ऐसे पौधे थे जो आसानी से उगाए जा सकें, जो बीमार ना पड़े, उनकी ज़्यादा देखभाल ना करनी पड़े, जिनकी डंडियाँ मोटी हों, तो इनके जो बीज होते थे वो संभाल के रखते थे ताकि वो अगली बार वो फिर से उन्हें उगा दें और उन्हें फिर से वो अनाज खाने को मिल जाए। तो इनके बीज वो संभाल के रखने लग गए। Amongst animals, those that are relatively gentle are selected for breeding. उन्हीं जानवरों को आगे प्रजनन के लिए चुना जाता है जो आम तौर पर अहिंसक होते हैं। यहाँ पे आ भी है, अहिंसक होते हैं। इसलिए हम देखते हैं कि पाले गए कि पाले गए जानवर तथा कृषि के लिए अपनाए गए पौधे धीरे धीरे जंगली जानवरों से भिन्न होते गए। क्या होते गए? धीरे धीरे जंगली जानवरों और पौधों से भिन्न होते गए। पालतू जानवरों की तुलना में, जंगली जानवरों की तुलना में पालतू जानवरों के दांत और सींग छोटे होते चले गए। क्या है इसका मतलब? इसका मतलब है कि देखो यहाँ पे जब उन्होंने जानवर पालने शुरू करे तो उनमें अलग अलग डिफरेंस आया। जैसे अभी मैंने पौधों के बारे में बताया, देखो ये जंगली है और ये पालतू है, ये जंगली है ये पालतू है, ये जंगली है ये पालतू है।
ना। ये जंगली है और ये पालतू है। और इनमें आप खुद ब खुद देखो, इनके सींग बड़े हैं, इसके सींग छोटे, इसके भी सींग बड़े हैं, इसके सींग छोटे हो गए, बड़े हैं छोटे हैं, इनका साइज चेंज हो गया। ये मोटा था ये पतला हो गया, है ना, ये पतला था ये मोटा हो गया। कुछ कुछ चेंजेस आए हैं जो उन्होंने पाले थे उनमें। इनके सींग क्यों छोटे होते चले गए? इसका कारण एक ये भी था कि ये तो पहले अपनी सुरक्षा खुद करते हैं, फिर जब इनको पालना शुरू कर दिया तो इनकी सुरक्षा कौन करता था? आदमी। तो इनको अपने सींगों की जरूरत ही नहीं पड़ती थी। इन्हें चारा घास मतलब जो बोलते हैं, इन्हें ज़्यादा से ज़्यादातर कटी कटाई मिल जाती थी, या एक सुरक्षित माहौल में इन्हें घास के मैदान में छोड़ दिया जाता था कि घास खा ले जितनी भी चीज़ खानी है। तो इन्हें अपने सींगों का काम बहुत कम यूज़ में आने लग गया, क्योंकि जब किसी से लड़ाई नहीं होती थी, जब इन्हें अपने आप को बचाना ही नहीं पड़ रहा, खुद से बचाना नहीं पड़ रहा, तो इनके सींगों का काम खत्म होता चला गया। जब काम खत्म होता चला गया तो इनके सींग छोटे होते चले गए। ऐसे इनके दांत छोटे होते चले गए, क्योंकि जब ये उस चीज़ को खा ही नहीं रहे हैं, वो मेहनत कर ही नहीं रहे हैं जो पहले मेहनत करते थे, उन्हें वो सब कुछ मांस काटा कटकटाया मिल जाता है, ये सब कुछ इन्हें जब वो हो ही रहा है तो इनके दांत छोटे होते चले गए। ये फोटो आपकी बुक में भी दे रखी है, ये फोटो आपकी बुक में भी दे रखी है। देखो ये छोटा है दांत है, बड़ा दांत। ये एक सुअर का दांत दिखाया गया है, ये जंगली सुअर का है और ये पालतू सुअर का है। हम देखो इनके दांत कितने अंतर हो गए। Domestication was gradual process that took place in many parts of the world. It began about 12,000 years ago. बसने की प्रक्रिया पूरे दुनिया में धीरे-धीरे चलती रही। यह क-, करीब 12,000 साल पहले शुरू हुई थी। 12,000 साल पहले हमने पढ़ा था ना, कौन सा पीरियड चल रहा था हमारा? मैसोलिथिक, मध्य पाषाण काल, 12,000 से 10,000 साल तक का। तो इसी के साथ साथ उन लोगों ने बसने की, जो बसना था, जो अपने आप को रहना था, एक जगह बंद के रहना था, उसको उन्होंने स्टार्ट कर दिया। Virtually all the planet and animal produce that we use as food today is a result of domestication. Some of the earliest plants to be domesticated were wheat and barley. वास्तव में आज हम जो भोजन करते हैं वह इसी बसने की प्रक्रिया की वजह से है। कृषि के लिए बनाए गए सबसे प्राचीन वस्तुओं में गेहूं और जौ आते हैं।
जो भी हम आज खा रहे हैं गेहूं, अगर उन लोगों ने उसके बीज संभाल के नहीं रखे होते, माना कि स्टार्टिंग में वो प्राकृतिक प्राकृतिक रूप से अपने आप उगने लग गए, ठीक है, अगर वो उसको देखते ही नहीं, अगर वो उसके बीज संभाल के रखते ही नहीं, तो वो आगे उगाते क्या? अगर वो उगाते नहीं तो हमें शायद से गेहूं खाने को मिलता ही नहीं। तो हम ये कह सकते हैं गेहूं और जो जैसे जैसे उन्होंने स्टार्टिंग में चीज़ें उगानी शुरू कर दी, वो हमें खाने को मिलने लग गई। तो जो भी हम आज खा रहे हैं वो हो सकता है कि जो उनके जो प्रोसेस था स्टार्टिंग में उसकी वजह से हमें खाने को मिल रहा। The earliest domesticated animal include sheep and the goat. पालतू बनाए गए जानवर में कुत्ते के बाद भेड़ और बकरी आती है। ठीक है, सबसे पहले कुत्ता था, कुत्ते का एक जंगली रूप था जिसको मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में बताया था। उसके बाद किसको पाला गया? भेड़। फिर किसको पाला गया? बकरी। भेड़ बकरियों को पाला गया। ठीक है। A new way of life, एक नवीन जीवन शैली। When people began growing plants, it meant they had to stay in a same place for a long time. जब पौधे उगाने लगे, जब लोग पौधे उगाने लगे तो उनकी देखभाल के लिए उन्हें एक ही जगह पर रहना पड़ता था। क्यों रहना पड़ता? क्योंकि उनको पानी डालना, ठीक है, उनके बीज बोना, फिर पानी डालना, फिर उनकी देखभाल करना कि कोई उनके खाना जाए, कहीं कीड़े ना लग जाए, उनमें बराबर रूप से पानी डालते रहना, उन्हें फिर जब वो पक के तैयार हो जाएं तो उनके बीज निकाल लेना, उनको इस टाइप से कर लेना कि जो जो उनके खाने का मतलब है वो सब कुछ वो निकाल लेते थे। तो इस वजह से उन्हें एक समय पे, एक टाइम पे उन्हें बहुत लंबे समय तक रहना पड़ता था। And then the grain had to be used careful. अब जब उन्होंने उगा लिया ये सब कुछ, तो इसके बाद उन्होंने एक लंबे समय पे रहना पड़ गया। उसके बाद जब उन्होंने वो ग्रेन कर लिया, कटाई के बाद जो उनके पास अनाज आया, गेहूं आया, चावल आया, जो आए, बारले आए, तो उन सबको उन्होंने बहुत कि उन्होंने लंबे समय तक उसको उपयोग कर पाए, इसके लिए उन्हें संभाल के रखना पड़ता था। तो वो कैसे रखते थे? देखो, या तो उन्होंने गड्ढे बना लेते थे, या देखो गड्ढे, गड्ढों में भर लेते थे, गड्ढे देख रहे हो, या ऐसे टोकरी में भर लेते थे। देखो ये लोग इकट्ठा कर करके गड्ढों में भर रहे हैं, टोकरियाँ बना रहे हैं। इधर इधर देखो एक कटाई कर रहे हैं, इधर देखो उन्होंने क्या कर रखा है, एक, एक जानवर को पालतू बना रखा है। यहाँ देखो ये लोग अनाज को पीस रहे हैं। कुछ कुछ टाइम बाद उनको ऐसे पीसना आ गया था। यहाँ देखो उन्होंने खाना पकाना आ गया है ना। ये सारे के सारे जानवर उन्होंने पालतू बना रखे हैं, उसको चरवा रहे हैं, है ना। घर, घर का अंदर का हिस्सा दिखा रखा है, वो देखो ये लकड़ी काट रहा है। तो सब लोग अपना अपना काम कर रहे हैं यहाँ पे। तो इसमें दिखा रखा है, देखो ये आगे अनाज बोने के लिए खुदाई कर रहे हैं कि यहाँ पे हम वो डाल देंगे, बीजों को डाल देंगे।
ये देखो, ये यहाँ पे अपने औजार बना रहे हैं। तो ये क्या है, ये यहाँ पे ऐसे ऐसे गड्ढे बना देते थे कि उसके अंदर अनाज डाल लें, टोकरियों में अनाज डाल के भर लें, ताकि वो आगे उनके भविष्य में सुरक्षित रहे और उनको जब भी इस्तेमाल करना हो कर लें। उन्हें खाने के लिए या बोने के लिए उन्हें जैसा भी इस्तेमाल करना होता था। As grain had to be stored for both food and seed, people had to think of the ways of storing it. In many years they began making large clay pots or wove baskets or dug pits into the ground. अनाज को भोजन और बीज दोनों के रूप में बचा कर रखना आवश्यक था। अच्छा, ये आवश्यक क्यों था कि अगर वो बचा के नहीं रखेंगे तो क्या होगा? अगर वो बचा के नहीं रखेंगे, माना कि बारिश आ गई, उसमें पानी भर गया, अब वो सड़ गए, अब वो सड़ गए तो वहाँ क्या होगा? वो खाने के लिए नहीं बचेंगे, खाने के लिए नहीं बचेंगे तो वो खाएंगे क्या, है ना। मान लो कि यहाँ पे आसपास के जो भी जंगली जानवर थे, फल थे, वो ख़त्म हो गए, लेकिन अब क्या उनके पास अनाज था तो पीस पास के खा लेते थे उसे, या वो कच्चा ही खा लेते थे। लेकिन जब वो उसके पास है ही नहीं तो वो खाएंगे क्या? इसलिए उन्हें बचा के रखना बहुत ज़रूरी होता था। अगर उनमें से कुछ उन्होंने अलग निकाल के बचा के अगली बार बोने के लिए रोक लिए तो उससे क्या उनकी अगली बार की खेती भी सुरक्षित हो गई कि उन्हें अगली बार भी कुछ ना कुछ खाने को मिल ही जाएगा, है ना। इसलिए आवश्यक होता था और ज़रूरी होता था कि वो इसको बचा के रखें हर चीज़ से, मौसम से, पानी ना आ जाए उसमें, या बहुत ज़्यादा ठंड पड़ गई तो उसमें बर्फ़ ना जम जाए, कुछ ऐसा होना जाए कि वो कि वो अनाज सड़ के गल जाए, या फिर वो अगर बाढ़ आ गई तो बह ना जाए उसके साथ, इसलिए वो बचा के रखते थे। भंडारण के लिए बहुत से इलाकों में क्या होता था, मिट्टी के बड़े बड़े बर्तन बना दिया करते थे, या वो टोकरे बुन लेते थे, या फिर ज़मीन में गड्ढा खोद कर उसमें अनाज भर देते थे। सबसे जो पहले काम शुरू हुआ वो ज़मीन में गड्ढा खोद कर अनाज भरने का काम शुरू हुआ, क्योंकि उन्हें मिट्टी का काम नहीं आता था, टोकरियाँ बुननी तो बहुत बाद में शुरू हुई हैं। तो इस वजह से सबसे पहले ज़मीन में गड्ढा खोद के उसके अंदर से हमें जो भी उन्हें डालना होता था, गेहूँ चावल, वो सबको डाल के सुरक्षित रखते थे। और ये ऐसे ना पुराने ज़माने में ये मिले भी हैं, ऐसे गड्ढों के अंदर अनाज पड़े हुए, कुछ कुछ दाने मिले हैं, सारे तो नहीं मिल सकते, कुछ कुछ दाने मिले हैं, तो इस हिसाब से अंदाज़ा लगा लिया गया है कि उसके अंदर वो भर के रखते होंगे। स्टोरिंग एनिमल्स, जानवर चलते फिरते खाद्य भंडार। अब इनको चलते फिरते खाद्य भंडार क्यों कहा गया है, या एनिमल को स्टोर करने के लिए कैसे कहा गया है? अब क्या होता है, अगर हमने एक जानवर है और जानवरों के बच्चे होते हैं, उनके फिर बच्चे होते हैं, तो क्या होता है, अगर हमने दो कुत्ता मान लो, चलो दो कुत्ते पाले, एक कुत्ता, एक, मे, एक मेल पाला, एक फीमेल पाला, ठीक है, दो पाले, अभी इनके फिर बच्चे होते चले गए, एक बार में तो चार पांच से कम बच्चे होते नहीं है, फिर बच्चे होते चले गए चार पांच, तो फिर उन बच्चों के बच्चे क्या हो गया, कुत्ते कितने सारे होते चले गए।
हाँ नहीं तो कुत्तों का एग्जाम्पल हो गया, हम भेड़ बकरों को भी ऐसे एग्जाम्पल लेते हैं। तो बहुत सारे होते चले गए। अब क्या हो गया, अब गाय वाय हो गई तो इन सबसे इन्हें तो बच्चे भी मिल गए और दूध भी मिल जाता था इन्हें। उस दूध को वो पनीर घी जिस हिसाब से उन्हें यूज़ करना है वो यूज़ कर लेते थे। अब मानो कुछ ऐसा जानवर है जिसका वो मांस भी खा सकता है, पहले तो हर चीज़ का मांस खा लेते थे, तो हो सकता है वो लोग कुत्तों को भी मांस खा लेते हो, किसी भी किसी भी जानवर का मांस खा लेते हो। तो जैसे कि अब उससे कुत्ता उनके काम का नहीं हो रहा या ज़्यादा बहुत सारे कुत्ते हो रहे हैं, उन्होंने खा लिया उन्हें पका कर, तो इसलिए हम क्या करते हैं, चलते फिरते खाद्य भंडार, कि जब तक हमें उससे दूध मिल रहा है, जो दूध बहुत अच्छा एक सोर्स होता है खाने का, जिससे हमें प्रॉपर एक जो कहते हैं कि खाना होता है दूध के अंदर प्रॉपर खाना मिल जाता है, जितने भी हमें न्यूट्रिशन खाने से मिलते हैं वो हमें दूध से भी मिल जाते हैं। तो जब हमें वो दूध मिल गया और उसके साथ साथ उनकी मांस भी मिल गया, और फिर उसमें क्या है उनके साथ साथ उनके बच्चे पैदा होते रहते हैं, तो उनका ये भी दुख नहीं होता कि हाँ ये मर गया तो फिर हम और जानवर कहाँ से लाएंगे, हमें और दूध कहाँ से मिलेगा। तो इससे क्या होता है कि इसलिए इसको कहा जाता है कि चलते फिरते खाद्य भंडार है, कि एक जगह से हम दूसरी जगह भी रहने के लिए जाते हैं तो उन लोगों को आसानी से लेके जा सकते हैं, तो उनको टेंशन नहीं होती कि हाँ मांस मिल जाएगा, उन्हें दूध भी मिल जाएगा, सब सामान मिल जाएगा, है ना। ये देखो ये इनकी देखभाल कर रहा है, ये बैठा हुआ, और बाकी लोग खेतों में काम कर रहे हैं, है ना। ये देखो तो इनकी देखभाल क्यों कर रहा है ये, ताकि इस पे शेर वेर आके कोई बड़ा बड़ा जानवर आके इन लोगों को खा ना ले। और इनके देखो सींग भी नहीं है, और जबकि जो हमने पहले फोटो देखी थी उसमें इनके सींग भी थे। सो गाइस आज बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और कुछ भी क्वेरी हो तो कमेंट डाउन जरूर कीजिएगा। Thank you, thank you very much.